पूर्वी यूपी के कई जिलों में मौसम अचानक बदल गया। सुबह से बादल छाए थे, तेज हवाओं और गरज चमक के बाद अब बारिश शुरू हो गई। मौसम विभाग ने दो दिन पहले ही इसकी भविष्यवाणी की थी। मौसम विज्ञानियों का कहना था कि बुधवार को यूपी में 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से धूल भरी हवाएँ चलेंगी। बुधवार को कई जिलों में ये भविष्यवाणी सच होती दिखी। मौसम में इस बदलाव के साथ पिछले कई दिनों से बढ़ती गर्मी देख रहे लोगों को सुबह से ही हल्की ठंड का एहसास हो रहा है। लखनऊ मौसम केंद्र ने इसको लेकर दो दिन पहले भविष्यवाणी की थी और कई जिलों में तेज हवा और गरज चमक के साथ बूंदाबांदी से लेकर बारिश तक की भविष्यवाणी की गई थी। इसी बीच आज यूपी के विभिन्न शहरों में न्यूनतम तापमान 15 से 17 डिग्री सेल्सियस और अधिकतम तापमान 30 से 32 डिग्री सेल्सियस तक रहने की उम्मीद जताई गई। गुरुवार को भी मौसम ऐसा ही रहने की उम्मीद है। माना जा रहा है कि शुक्रवार से तापमान में वृद्धि दर्ज की जाएगी और बुधवार की सुबह से गोरखपुर और आसपास के इलाकों में मौसम बदला हुआ है। बारिश हो रही है। आज और कल बारिश के बाद शुक्रवार से मौसम खुल सकता है। इसके बाद तापमान बढ़ने और पसीने छुड़ाने वाली गर्मी पड़ने के आसार हैं। आने वाले दिनों में प्रदेश के भीषण गर्मी का असर देखने को मिल सकता है। मंगलवार को गोरखपुर में न्यूनतम तापमान 14.7 डिग्री सेल्सियस तो अधिकतम तापमान 33.2 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। और इसी तरह से राजधानी लखनऊ में न्यूनतम तापमान 14.4 डिग्री सेल्सियस तो अधिकतम तापमान 31.11 डिग्री सेल्सियस रहा। कानपुर में 11.6 डिग्री न्यूनतम और 28.8 डिग्री अधिकतम तापमान रहा।